जय हिंद। इस वीडियो में ना तो हिंदू मुस्लिम को लेकर बात होगा, ना मंदिर मस्जिद को लेकर बात होगा। अगर कोई अंधभक्त देख रहा है तो इस वीडियो को यहीं पे बाहर निकल जाए, देख देखने का जरूरत नहीं है। पूरा वीडियो आपके लिए नहीं है, अंधभक्त के लिए वीडियो नहीं बना है। यह वीडियो उसके लिए है जिसको रोजगार की ज़रूरत है। यह वीडियो उसके लिए है जिसको रियल स्कैम जानने की ज़रूरत है कि स्कैम क्या है। ज़रूरी नहीं जो स्कैम सामने आ रहा है वही स्कैम है। ये इतना बड़ा स्कैम है ना, इसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। और इसका जिम्मेदारी कौन उठाएगा? ये जो स्कैम चल रहा है पूरे देश में, पूरे हर राज्य में, इसका जिम्मेदारी कौन लेगा? कुछ दिन पहले आपको पता होगा दिल्ली का सीएम केजरीवाल को अरेस्ट कर लिया गया है, यह बोलकर कि वह स्कैम किया हुआ है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वह स्कैम किया या नहीं किया, उसका आपको जो है न्यायपालिका है वो जज करेगी, वो अपना फैसला सुनाएगी। स्कैम किया या नहीं किया वो अलग मैटर है। लेकिन हाँ, जो लोग सामने आ रहे हैं क्या वही स्कैम कर रहे हैं? जो लोग सामने नहीं आ रहे हैं वो लोग स्कैम नहीं कर रहे हैं? आपको क्या लगता है? कुछ दिन पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं CTET का एग्ज़ाम हुआ था। आप सभी को पता होगा CTET का एग्ज़ाम जो होता है बिहार में चाहे पूरे भारत में कहीं भी अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको CTET के लिए दो पेपर क्वालिफाई करना पड़ता है। अगर आप वन टू फाइव का CTET टीचर बनना चाहते हैं तो आपको CTET paper वन क्वालिफाई करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप सिक्स टू एट का टीचर बनना चाहते हैं तो आपको पेपर टू क्वालिफाई करना पड़ता है, यानी कि सिक्स टू एट के लिए। और ये जो एग्ज़ाम है, इसका जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है वो कराती है सीबीएसई। आप सभी को पता होगा सीबीएसई एक ऐसा बोर्ड है जो इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। और जो एग्ज़ाम होता है साल में दो बार होता है, एक जून जुलाई में, एक दिसंबर में। और ये टाइम पे होता है, ये एकदम टाइम पे होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, ये पेपर एकदम टाइम से होगा, क्योंकि ये सोर्स ऑफ इनकम है, ठीक है। अब देखिए मैं कैसे बोल रहा हूँ, आप पहले वीडियो को पूरा देखिएगा, उसके बाद कमेंट करके अपना राय दीजिएगा, मैं सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ, इस मैटर पर कोई बात क्यों नहीं कर रहा है। देखिए, तो कुछ दिन पहले आपको जो CTET paper हुआ था उसमें PAPER LEAK कराया गया था, ठीक है। PAPER LEAK होता नहीं है, PAPER LEAK कराया जाता है। क्यों कराया जाता है आप सभी को पता है, यहाँ पे करोड़ों का बिजनेस होता है, ठीक है। कई लोग इसमें शामिल होते हैं, नीचे से लेकर ऊपर के लोग इसमें शामिल होते हैं, मिनिस्टर लोग इसमें शामिल होता है, बड़े बड़े शिक्षक माफिया इसमें शामिल होते हैं। और मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, ये पूरा सोशल मीडिया बोल रहा है। आप देख रहे होंगे जो न्यूज़ पेपर है, आप कहीं भी पढ़ते होंगे, सभी जगह में यही बात बोला जा रहा है। आप जानते होंगे कुछ दिन पहले ये वाला वीडियो अभी पाँच छः दिनों से वायरल हो रहा है, ये सामने खुद चलकर आता है, आप सभी देखे होंगे, नहीं देखे हो तो बिल्कुल देखिए वीडियो को। ये सामने से चलकर आता है और देखिए खुद यहाँ पे देखिए, यहाँ जी न्यूज़ का लगा हुआ है, यहाँ पे पीटीआई है और बहुत सारे ये सीधा डायरेक्ट ये न्यूज़ में चैनल में आकर इंटरव्यू देता है और बोलता है जो CTET में लगभग तीन हज़ार बच्चों का यहाँ पे PAPER LEAK कराया गया था, लगभग तीन हज़ार बच्चों के लिए। अब ये तीन हज़ार बोला है और पता नहीं कितना हुआ होगा। इसी को प्रूफ देते हुए रो, रोहित वैदवान सर ने भी यहाँ पे साफ साफ बोला था कि PAPER LEAK हुआ है, इन्होंने प्रूफ भी दिया है, प्रूफ भी दिया साफ साफ। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन लाख चौवन हज़ार लोग देखे थे दो महीना पहले जब ये CTET का आया था, बहुत लोग देखे थे इसको सभी। लेकिन रोहित वैदवान सर का किसी ने साथ नहीं दिया और paper leak होने के बावजूद भी सीबीएसई ने CTET को रद्द नहीं किया और रिजल्ट दिया। रिजल्ट देने के बाद भी, paper leak होने के बाद भी सोचिए कितना परसेंट रिजल्ट होता है, बहुत कम परसेंट। अगर 25 लाख फॉर्म भरते हैं दोनों मिला के पेपर, तो उसमें से भी आपको क्या होता है, सिर्फ पाँच परसेंट दस परसेंट रिजल्ट होता है। पता है क्यों? क्योंकि पेपर का लेवल को इतना टफ कर दिया जाता है कि बच्चे को क्वालिफाई करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। क्यों? ताकि वो बार बार फेल हो, बार बार फॉर्म भरे और ये बिजनेस चलता रहे। सोर्स ऑफ, अब देखिए 25 लाख में से 27 लाख में से 2 लाख बच्चा पास किया है, 23 लाख 24 लाख बच्चा फिर से फॉर्म भरेगा। अभी आपको पता होगा कि एग्जाम होगा आपको जुलाई अगस्त में और फॉर्म अभी से स्टार्ट हो गया भरना, ताकि बच्चे फॉर्म भरे। अब एक एक हज़ार लिया जाता है, एक पेपर आपको भरना है तो एक हज़ार दीजिए, दोनों पेपर भरना है तो आपको बारह सौ देना पड़ता है, यू आर के लिए बोल रहे हैं। आप सोचिए कितने का बिजनेस है, कितने करोड़ों का बिजनेस है, सोर्स ऑफ इनकम है ये। ठीक है, चलो ठीक है जो भी हो, लेकिन हाँ इतना चार्ज जो भी ले सरकार, एक हज़ार ले, कोई नहीं, छात्र देते हैं, मजबूरी है देना पड़ेगा, लेकिन paper leak क्यों होता है? यहाँ पे प्रूफ के साथ रोहित वैदवान सर बोले हैं, ऐसा नहीं प्रूफ के साथ बोले हैं, तो paper leak क्यों होता है? ये क्या ये स्कैम नहीं है? ये आके सामने सभी का नाम लेता है। अगर आपने ये वीडियो देखा होगा तो आप जाने होंगे, ये डायरेक्ट बोल रहा है कि उड़ीसा के जो एग्ज़ाम हुआ था वहाँ पे paper leak हुआ था। विशाल चौरसिया जिसका नाम लिया जा रहा है, ठीक है, वो इतना पे बार paper leak करा चुका है कि उसको याद भी नहीं है, ठीक है, अब उसको याद भी नहीं है। तो ये सब जो स्कैम है, क्या ये स्कैम नहीं है? इसका जवाबदेही कौन होगा? जो सामने आ जाता है, जो अभी विपक्ष में है, जो अभी सरकार में नहीं है, सिर्फ उसी को अरेस्ट किया जा रहा है, उसी पे बार बार ईडी भेजा जा रहा है, उसी को बार बार क्या, मैं ये नहीं बोल रहा कि वो लोग सही है गलत है, अगर जो भी गलत हो, चाहे वो कोई भी हो, अगर वो राहुल गांधी भी हो, चाहे कोई भी हो, अगर उस पर गलत है तो उस पर कार्रवाई होना चाहिए, क्योंकि जो सही से सब कुछ सही होना चाहिए। लेकिन ये जो स्कैम हो रहा है, ये जो हज़ार हज़ार करोड़ का स्कैम हो रहा है, ये सौ सौ करोड़ का जो एग्जाम हो रहा है, स्कैम हो रहा है, इस पर बात कौन करेगा, इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? और कुछ दिन पहले आप सभी को पता होगा उत्तर प्रदेश में भी paper leak हुआ था आपको, ठीक है, कुछ दिन पहले दो एक एक महीने में दो दो paper leak हो जाता है। paper leak होता है इसका मतलब आप नीचे से लेकर ऊपर तक ऊपर तक मिला होता है, और ये सौ सौ करोड़ हज़ार हज़ार करोड़ का ये इसमें स्कैम होता है। तो ये स्कैम नहीं है। आपको बताते हैं कुछ दिन पहले जो यहाँ पर आपको 2019 में जब सेंट्रल में इलेक्शन था तो आपको जो रेलवे में वैकेंसी आता है, ग्रुप डी में लगभग एक लाख वैकेंसी आता है, उसके बाद आपको एनटीपीसी में भी लगभग पैंतीस हज़ार वैकेंसी आता है, एनटीपीसी में भी पैंतीस हज़ार वैकेंसी आता है। अच्छा, उसके बाद इलेक्शन ख़त्म होता है और फिर सरकार सो जाती है, और फिर स्ट्राइक करने के बाद, ट्विटर कैंपेन करने के बाद तीन साल दो साल के बाद एग्जाम ले जाता है। और इसको जो है अभी तक भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि एनटीपीसी ग्रुप डी का ज्वाइनिंग तक नहीं लिया है, यानी कि पाँच पाँच साल लगा देता है। अब बताइए पाँच साल में जो ये अगर, अगर एग्ज़ाम सही से कंडक्ट करा के, समय पे कंडक्ट करा के एक साल में जॉब दिया जाता तो चार साल जो है, जो जो लोग एलिजिबल होते, एक लाख डेढ़ लाख जो भी चाह जो भी वैकेंसी था, अगर वो जॉब लेता तो ये चार साल जॉब कमाता, इनकम करता, वो पैसा को वो पैसा भी तो अगर उसको नहीं मिला, इतना उसका नुकसान हुआ, तो वो भी तो स्कैम है। वो स्कैम नहीं है तो क्या है? ये भी तो स्कैम है ना। अभी मान लीजिए जैसे BPSC TRE 3 का पेपर अगर लीक नहीं होता, ठीक है, अभी तक आपको रिजल्ट आ जाता है, रिजल्ट आने के बाद आपका सिलेक्शन होता है। मान लीजिए अप्रैल या मई में आप चलिए स्कूल ज्वाइन कर लेते हैं, मई से आपका स्कूल शुरू हो जाता है, आपको सैलरी मिलने लगता और सतासी हज़ार छात्रों के साथ ऐसा होता है। हालांकि सतासी हज़ार तो ये दिखाने का था, पचास हज़ार ही सिलेक्शन होता, तो पचास हज़ार छात्रों को तो सैलरी मिलता। तो अब ये जो है आपको तीन महीने, चार महीने, छः महीने, पता नहीं कितने दिनों तक डल टल गया, सिर्फ इसलिए कि बीपीएससी का नीचे से लेकर ऊपर तक मिला हुआ है। ऐसे प्रिंटिंग प्रेस में आप पेपर छपने को दिए जो कि पहले से जिसका क्रेडिट खराब है, जिसका मालिक जेल जा चुका है। तो ये सब जो डिले हुआ है, इतने आपको महीने, चार महीने, छः महीने का जो नुकसान हो रहा है छात्रों का, पता नहीं कितना मानसिक टॉर्चर होता है। तो ये सब स्कैम नहीं है, ये भी तो स्कैम है ना। तो इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, इसका जवाबदेही कौन लेगा? क्या ये स्कैम नहीं है? आप खुद कमेंट करके बताइए, आप खुद अपना राय दीजिए, ये स्कैम नहीं है, इसका जिम्मेदारी किसको लेना चाहिए? कुछ भी होता है, कोई भी अच्छा चीज़ होता है तो बीजेपी जो हो या सरकार हो, कोई भी सरकार हो, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी सरकार हो, वो अपना क्रेडिट जल्दी से ले लेती है और लेने के लिए होड़ मचा देती है कि ये काम मैंने किया है। लेकिन ये जो गलत हो रहा है पूरे देश में, सिर्फ ये बिहार में नहीं हो रहा है, पूरे देश में हो रहा है। तो इसका जो स्कैम है, इसका जिम्मेदारी कौन लेगा, इस स्कैम के बारे में कौन बात करेगा? आप देखते होंगे, यहाँ पे देख सकते हैं जब बीपीएससी का ऐसा ही इसने दावा लगाया, ये इंटरव्यू में साफ अगर आप देखेंगे इसने साफ सब कुछ कबूला है, सब कुछ। तो ये जो स्कैम हो रहा है इसका जिम्मेदारी कौन लेगा? आपको हमको आगे आके सवाल पूछना होगा सर से, सभी से, और जो है सभी से सवाल करना होगा। और ये स्कैम है, ठीक है, और ये स्कैम कौन कर रहा है आप सभी को पता होगा। जिसका राज्य है, जो अभी सरकार में है, वही लोग स्कैम कर रहा है। रेल में वैकेंसी लाता है और पाँच पाँच साल लगा लेता है। फॉर्म भरने के बाद आप हज़ार हज़ार करोड़ इकट्ठा कर लेते हैं फॉर्म से, सौ सौ करोड़ आप इकट्ठा कर लेते हैं फॉर्म भरा के, और उसको आप चार साल, पाँच साल, तीन साल के लिए रख देते हैं। तो वो भी तो स्कैम है ना। ये स्कैम है कि नहीं है? तो एक्चुअल में रियल स्कैम ये है। हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद के बारे में बात नहीं हो रहा है इस वीडियो में। मैं मैंने पहले ही बोल दिया था, अगर आप अंधभक्त हैं तो बाहर निकल जाइए, क्योंकि आपके लिए है ही नहीं, क्योंकि आपको चाहिए हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद। लेकिन यहाँ पे बात है रोजगार का, एक छात्र का, जिसके ऊपर जीवन यापन टिका हुआ है। सब कुछ ज़रूरी है, अगर आपका मंदिर ज़रूरी है, मस्जिद ज़रूरी है, तो यहाँ पे रोज़गार भी ज़रूरत है, ठीक है। इसकी स्कैम के बारे में कोई बात नहीं करता है। उसमें से रोहित वैदवान सर बोल रहे थे कि paper leak हुआ है, paper leak हुआ है, लेकिन पेपर को कैंसिल नहीं किया गया। आज जो वो तीन हज़ार चार हज़ार छात्र है जो भी हो, देखिए इसने बोला ऐसा, और जो तीन हज़ार चार हज़ार जो भी छात्र हो, अगर सच में अगर paper leak हुआ है, तीन हज़ार छात्र ही अगर मान लीजिए CTET क्वालिफाई कर लेता है, तो ये तीन हज़ार फॉर्म भरा होगा, ठीक है, बिहार शिक्षक भर्ती में, और इसी में से कुछ लोग होगा, दो सौ तीन सौ लोग इसी में से होगा जो paper leak कराया होगा। और ऐसा ही लोग जब CTET को क्वालिफाई करने के लिए पेपर पैसा देते हैं, तो यही लोग जाकर जो है आपको जो एग्ज़ाम में जो वैकेंसी निकलता है, चाहे वो सेंट्रल में कहीं भी हो, चाहे यूपी में हो, बिहार में हो, झारखंड में हो, उड़ीसा में कहीं भी हो, तो ये लोग फिर paper leak कराता है, पैसा देता है। तो इसीलिए ये सब का जवाबदेही देना चाहिए सरकार को, आपको हमको सबको आके बात करना चाहिए। ये सब ही रियल स्कैम है जो कि सामने नहीं आ रहा है, और ये सबको सामने लाना होगा। तो आवाज़ हमको आपको सभी को मिल के उठाना होगा, ऐसा नहीं है।
बाकी किसी भी तरह का कोई भी जो आपको डाउट लगता है या किसी भी तरह का आपका जो राय है कमेंट कीजिए, कमेंट करके बताइए। देखिए बोलिए, आवाज़ उठाइए, आवाज़ उठाना होगा। आज जो नुकसान हो रहा है, आज जो छात्रों का अभी BPSC TRE 3 का किसी भी तरह का कोई नोटिस नहीं आया कि कब एग्जाम होगा नहीं होगा। अभी आपको पता नहीं कि प्रिंटिंग प्रेस किसको दिया जाएगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, अप्रैल में होगा या फिर अप्रैल के बाद होगा, इलेक्शन के बाद होगा, सब कुछ ठप हो गया। तो ये सब गलती किसका है? ये सब गलती आपको विभाग का है, बीपीएससी का है, सरकार का है, इसका जिम्मेदारी लेना होगा। एक जो गरीब छात्र है, जो मेधावी छात्र है, जो मेहनती छात्र है, आज वो लोग सड़क पर हैं। अगर सप्लीमेंट्री रिजल्ट दे दिया जाता तो वो जो पंद्रह हज़ार छात्र थे उसका वो लोग आज जॉब करते होते, उसका वो लोग सही से रहते, जो जेन्युइन छात्र था वो डिजर्व करते हैं, वो लोग विद्यालय में अपना सेवा देते हैं, नौकरी करते हैं। लेकिन ये सब जिम्मेदारी, ये सब स्कैम के बारे में कोई बात नहीं करता है। और ये सब मेरे ख्याल से जो है रियल स्कैम है जिस पे बात करना चाहिए, चाहे वो बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो, झारखंड हो, उड़ीसा हो, सभी जगह paper leak हो रहा है। रेलवे का पेपर आपको चार चार साल, पाँच पाँच साल टाल दिया जा रहा है, तो क्या वो स्कैम नहीं है? ये सब स्कैम है।